भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को हलछठ या हलषष्ठी का व्रत रखा जाता है। हलछठ व्रत प्रभु श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। हलषष्ठी पर आप क्या नहीं खाएं। इस दिन जो व्रती महिलाएं होती है कोई अनाज नहीं खाती। हलछठ के दिन हल से पैदा हुआ अनाज और फल, साग सब्जी नहीं खाते, मतलब इस व्रत में जोता हुआ कुछ भी नहीं खाते। इस दिन गाय का दूध नहीं पिए, दही नहीं खाएं, खेत में या फिर हल चली भूमि पर भूल कर भी पांव भी नहीं रखें। तामसिक भोजन और प्याज लहसुन से दूरी बनाकर रखें। हलषष्ठी पर आप खाएं यह चीजें। इस व्रत में व्रती महिलाएं भैंस के दूध, दही या घी का इस्तेमाल कर सकती हैं। पेड़ों के फल खाएं। बिना हल जोते हुए जमीन में उगा हुआ धान का चावल, महुआ के पत्ते, धान की लाई खा सकते हैं। इस व्रत में वही चीजें खाई जाती है जो तालाब में पैदा होती है, जैसे कि तिन्नी का चावल, बसई का चावल या महुए का लाटा बनाकर सेवन करें। आप महुआ की चाय बनाकर भी पी सकती हैं। इसके अलावा सिंघाड़े का आटा भी इस व्रत में खाया जा सकता है। आप व्रत में सिंघाड़े के आटे की पूड़ी और हलवा बनाकर भी खा सकती हैं। कुट्टू का आटा भी आप खा सकती हैं। कुट्टू के आटे पर हलवा पूड़ी भी बनाई जाती है। आप ड्राई फ्रूट से बनी चीज़ें भी खा सकती हैं। व्रत में मूंगफली और मखाना तलकर व्रत के दौरान खाई जा सकती हैं। इसके अलावा आप काजू बादाम का सेवन कर सकते हैं। शहद से बनी चाय पी सकते हैं। शाम के चावल, काली मिर्च और सेंधा नमक डालकर भी खा सकती हैं।